प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं बायोलॉजी क्वेश्चन पेपर का फर्स्ट सेट सेकंड टर्म के लिए। तो चलिए इसके क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं और आपके सारे सॉल्यूशंस जो है इंग्लिश और हिंदी मीडियम के लिए बनाए गए हैं, तो इनको देख लेना आप ध्यान से। और आपको है वीडियो को पूरा देखना है और समय अनुसार जो है इनके पीडीएफ भी डाले जाएँगे। जब आप सारे वीडियो देखते रहेंगे तो आपको वीडियो में जो है पासवर्ड बताया जाएगा। जिस जिस वीडियो में पासवर्ड बताया जाएगा उस सारी वीडियोस को देखते जाइए। मतलब आपसे एक भी वीडियो छूटता है, जैसे आपके पास जो सब्जेक्ट है वो आपको देखने देखने हैं, ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं आप दूसरे सब्जेक्ट देखो। तो आपका जो है पहला क्वेश्चन यहाँ पे स्टार्ट होता है, what do you mean by molecular scissor, यानी कि आपका जो है अनुवांशिकी कैंची से क्या समझते हैं। तो these molecular scissors are called restriction enzyme और DNA scissors. A restriction enzyme is a enzyme as isolated from bacteria that cuts DNA molecule at specific sequence, यानी कि आनुवांशिक कैंची को प्रतिबंध एंजाइम या फिर डीएनए कैंची कहा जाता है। एक प्रतिबंध एंजाइम या डीएनए कैंची बैक्टीरिया से पृथक एक एंजाइम है जो विशिष्ट अनुक्रमों पर डीएनए अणुओं को काटता है। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका what is e waste, ई अपशिष्ट क्या है? तो कंप्यूटर व अन्य इलेक्ट्रॉनिक सामानों के अपशिष्ट को ई अपशिष्ट कहते हैं। इसका पूर्ण चक्रण कर तांबा, सिलिकॉन जैसी उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जा सकते हैं। इनका पुनः उपयोग, पुनः प्राप्ति, पुनः विक्रय और निपटान और पुनः चक्रण के लिए उपयुक्त किया जाता है। आप चाहें तो इसमें से केवल एक लाइन ही लिख देंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन दो नंबर के क्वेश्चन के हिसाब से ही आपको आंसर लिखने होंगे, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, हमारा थर्ड नंबर, और इंग्लिश मीडियम के लिए भी लिख दिया है मैंने आंसर को, तो आप जो है इंग्लिश मीडियम वालों को समझा दूँगा जहाँ जहाँ जरूरत पड़ेगी। तो बिल्कुल सेम डेफिनेशन है, हिंदी में बताया तो इंग्लिश में आपको समझ में आ जाएगा। What do you mean by detritus food chain, तो आपको बताना है अपरद खाद्य श्रृंखला से क्या समझते हैं। तो अपरद खाद्य श्रृंखला एक प्रकार की खाद्य श्रृंखला है जो मृत कार्बनिक पदार्थों से शुरू होती है और मृत कार्बनिक पदार्थ सूक्ष्म जीवों द्वारा विघटित होते हैं, ठीक है। तो ये इसकी जो है हम समझते हैं, क्या समझते हैं, डेफिनेशन जो हमने बताई इसकी। इसके बाद में what is the use of streptokinase, तो यहाँ पर आपको स्टे स्टेपेटोकाइनेज जो है इसको बोलते हैं हम स्टेप स्टेपेटोकाइनेज, क्योंकि बायोलॉजी के थोड़े वर्ड्स जो है डिफरेंट होते हैं और इनको यू, यूज़ करना रेगुलर आप जो है आसानी से नहीं पढ़ पाएँगे। कई लोग नहीं पढ़ पाते हैं, मैं भी नहीं पढ़ पाता हूँ कभी-कभी। तो यहाँ पर जो है ये जो आपका स्टेप्टोकिनेज जो है का उपयोग रक्त वाहिनियों में बहने वाले रक्त के थक्कों को भंग करने के लिए किया जाता है, यानी कि ब्लड वेसल्स के अंदर जो ब्लड क्लॉट्स होते हैं उनको वो क्या कहते हैं, उसको डिसॉल्व करने के लिए किया जाता है। इसके बाद में name the source of penicillin and antibiotic, तो पेंसिलिन का स्रोत का नाम क्या है? पेंसिलिन, पेंसिलियम फुंगी या फिर पेंसिलियम नोटेटम हिंदी में भी बोलते हैं इसको, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी में थोड़ा सा अलग बोला जाता है, इसको नोटेटम भी लिख सकते हो लेकिन फुंगी लिखोगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, और हिंदी में पेंसिलियम नोटेटम बोलेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एक्सपांड द टर्म एलिसा, सभी को पता है एलिसा एड्स टेस्ट करने के लिए जो मेथड है यूज़ करता है। तो यहाँ पर जो है एलिसा को बोलते हैं हम एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एरे, यानी कि एलिसा का मतलब है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट परख, ठीक है। इसके बाद में इसका जो निदान है उसका, इसका उपयोग जो है एड्स के निदान के लिए किया जाता है, use for diagnose the AIDS. उसके बाद में नेक्स्ट जो सात नंबर क्वेश्चन है, डिफाइन करना है आपको सहभोजिता को, यानी कॉमेंसेलिज्म को। तो यहाँ पर सहभोजिता जो है यह एक ऐसी पारस्परिक क्रिया है जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरी जाति को ना लाभ और ना ही हानि होती है, यानी कि जो अ, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते। It is a such a interaction in which one species is benefited and other the other species neither benefited और नोर हार्म। उसके बाद में बी पार्ट शुरू होता है आपका, तीन नंबर का एक प्रश्न रहेगा, what are the characteristics a cloning vector must possess. एक क्लोनिंग संवाहक में किन गुणों की आवश्यकता होती है? तो तीन गुणों की मेन आवश्यकता होती है, प्रति प्रतिकरण की उपस्थिति, स्थल या फिर ओरी बोलते हैं जिसको, और वर्ण योग्य चिन्ह जैसे कि एंटीबायोटिक प्रतिरोधी जीन जिनको बोलते हैं, और क्लोनिंग स्थल भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स जो हैं इन्हीं को हमने यहाँ पे भी समझाया है आपको। इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका nine number, explain in brief about BT cotton. BT cotton को आपको कपास, बी, बीटी कपास क्या होता है इसके बारे में बताना है। तो ये जो है आपका एक हमने जो कह सकते हैं कि एक तरह से ये रोकथाम के लिए बनाया गया था, तो इसको लिखा है हमने, आप चाहें तो इसको पढ़ोगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। और काफ़ी थोड़े से इसमें शब्द जो है आपके बायोलॉजी में थोड़े से डिफरेंट होते हैं, तो उनको याद करना आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। बाकी कुछ भी नहीं है बायोलॉजी में, है ना। तो ये जो है इसमें आपका जो कई कुछ नस्लें जो है ऐसी प्रोटीन का निर्माण करती है जो विशिष्ट कीटों जैसे लेथोडोप्टेशन और आपको कोलियो पैटेरान और आपका डिप्टेरान, ये सबको मारने में सहायक होती है। इसी को हम जो है आपको बीटी कपास बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म जो है बी बेसिलस यूरोनोजिएंसिस है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस तरह से इसका फुल फॉर्म है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और इसका जो पूरा आंसर यहाँ लिखा है, इंग्लिश मीडियम वाले नीचे से यहाँ से बीटी कॉटन का जो है आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ पे अगले पार्ट की बात करें, दसवां जो है इसमें how is diapause different from hibernation, तो यहाँ पे आपको बताना है। तो यहाँ पर जो है मैंने बता दिया शीत निष्कृतियाँ क्या होती है और आपका जो है उर उप उपरति क्या होती है, इसको डायपोज बोलते हैं। तो ये भी क्या होता है इसको भी बताया। तो पहले आप शीत के बारे में जो है, प्राय ठंडे रुधिर जंतु जो है शीत ऋतु में कम सक्रिय होते हैं। ये शीत से बचने के लिए आवरण में छुपे छुप जाते हैं, अर्थात कुछ समय के लिए निंद्रा अवस्था में अवस्था को ग्रहण कर लेते हैं। यूँ कह सकते हैं कि ये जंतु आराम करते हैं। शीत युद्ध में जंतुओं की उपापचय दर भी कम होने लगती है, उदाहरण के लिए भालू, छिपकली इत्यादि। तो इस तरह से आप देख सकते हो इसका आंसर। इसी तरह से नीचे वाला भी आंसर है, जो ये भी आपका सेम उन्हीं की तरह उन्हीं की तरह व्यवहार करते हैं, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस होता है इनमें। इसके बाद में यहाँ पे हमने इस डिफरेंस को जो है इंग्लिश मीडियम के लिए टेबुलर फॉर्म में बता दिया है। तीन डिफरेंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, तीनों डिफरेंसेस को आप देख सकते हैं, आसानी से याद कर सकते हैं। अगला जो पार्ट है यहाँ पूछा गया how catalytic converters helpful in reducing harmful gases from automobiles. तो जो है उत्प्रेरक परिवर्तक जो है ये कैसे वाहनों से हानिकारक जो गैसें निकलते हैं उसको कम करने में सहायक है। तो ये क्या करता है, ये एक बहुत जो कीमती धातु की होती है, प्लेटिनम पैलेडियम की होती है, है ना, और इसमें रोडियम लगे होते हैं और उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। और ये क्या करते हैं, वाहनों में जो विषैले गैस उत्सर्जित होते हैं ना उसको कम कर देते हैं, ठीक है। अब ये क्या है, इसको चेंज करते हैं, ठीक है। इसको चेंज करके क्या करते हैं, इसको आपका जो है कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन को जो गैस में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये जो है, और हम जहाँ पे ये आपके इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं वहाँ पर जो है हम अनलीडेड जो है पेट्रोल का यूज़ करते हैं ताकि उसको नुकसान ना हो, जो ये इक्विपमेंट ख़राब ना हो, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर है, यहाँ पर ये इंग्लिश मीडियम के लिए है। अब इसके आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is ecological succession? Primary और सेकेंडरी सक्सेशन में आपको अंतर बनाया था। सबसे पहले आपको इकोलॉजिकल, तो एक सुनिश्चित क्षेत्र की प्रजाति संरचना में उचित रूप से अंकलित परिवर्तनों को पारिस्थितिक अनुक्रमण कहते हैं। और इस अनुक्रमण के बारे में हम जो है प्रथम और द्वितीय में हम भिन्नता बताएंगे। तो यहाँ इसका इंग्लिश वर्जन जो है, इंग्लिश में ये डेफिनेशन यहाँ लिखी हुई है। अब भिन्नता बताने के लिए जो है प्राथमिक और द्वितीयक दोनों को यहाँ पे मैंने लिखा हुआ आप देख सकते हैं। इन दोनों को आप आराम से पढ़ सकते हो, कुछ नहीं है यार, बहुत सिंपल है। <clears throat> प्राथमिक तो जानते ही हो आप, जो आपके स्थलों में रहने वाले जो है ना वो ज्वालामुखी फटने या फिर कोरेल शो के निर्माण से, रेतीले टीले से इस आदि श्रेणी में आते हैं, ठीक है। और द्वितीय वाले जो है वो वनस्पति वाली श्रेणियों में जहाँ पे आते हैं, ठीक है। अब ये वाली इसका इंग्लिश वर्जन जो है यहाँ पे दे रखा है मैंने। इसके बाद में थर्टीन जो क्वेश्चन है, what is sewerage treatment plant, S W F S T आपको पूछा गया है, एस टी पी। और यहाँ पर जो है write short about steps involve in sewerage treatment. तो इसमें स्टेप्स क्या होती है, दो स्टेप्स होती हैं। तो ये सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट वो उपचार क्या है ये आपको बताना है, वाहित मल क्या है, इसके उपचार क्या है, ये सब बताना है और विभिन्न चरणों के बारे में समझाना है। तो प्रतिदिन नगर में और नगर या शहरों में जो व्यर्थ जल की एक बहुत बड़ी मात्रा जन जनित होती है, यानी जनित मतलब जनरेट होती है, इस व्यर्थ जल का मुख्य घटक जो है मनुष्य का मलमूत्र होता है। और नगर के इस व्यर्थ जल को वाहित मल यानी सीवेज भी कहते हैं। इसमें कार्बनिक पदार्थों की बड़ी मात्रा होती है, सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जो रोगजननीय होते हैं और इनको हमें जो है क्या है, अगर हम इसे विसर्जित करते हैं तो दिक्कत हो जाएगी, तो इसको ट्रीट किया जाता है, ठीक है। तो इसे विसर्जन से पहले ट्रीट किया जाता है और ट्रीट करने के बाद में ताकि ये प्रदूषण मुक्त हो जाए, रोग रोग वगैरह कोई हैजा, पीलिया, ये जो होते हैं ना, बहुत सारी बीमारियां होती है जो फैल जाती है अचानक से, जैसे कोरोना फैल गया, तो इस टाइप का कोई चीज़ उस एरिया में ना फैले, तो इनको हम ट्रीट करके जो है भेजते हैं। और इसको ट्रीट करने के लिए प्राइमरी सेटलमेंट करते हैं और सेकेंडरी ट्रीटमेंट करते हैं। दोनों सेटलमेंट में आपका जो है बीओडी को बढ़ाया, बीओडी को कम कर दिया जाता है ताकि जो है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है वो कम हो जाए और फिर उसके बाद में उसको भेज दिया जाता है। तो यहाँ पे दो स्टेप्स हैं, एक तो प्राइमरी है और दूसरा जो है आपका सेकेंडरी है, ठीक है। तो इन दोनों स्टेप्स को हम थोड़ा-थोड़ा लिख देंगे क्योंकि ये क्वेश्चन जो है आपका छोटा है, तो इसके बारे में जितना पूछा जाए उतना ही हमें बताना है। इसमें आप इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। इसका जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है वो यहाँ से इसको कैरी कर सकते हैं और इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। अगला इसका जो सेकंड प्राइमरी ट्रीटमेंट है यहाँ पे, ये तो इसकी डेफिनेशन उसके बारे में बताया गया है और इसका जो है प्राइमरी ट्रीटमेंट में क्या होता है ये आपको बताना है, क्योंकि यहाँ पर दो स्टेजेस में हम ट्रीटमेंट करते हैं, एक प्राइमरी हो गया आपका और जो दूसरा है सेकेंडरी हो गया, ठीक है। सेकेंडरी के बाद में हमारा काम खत्म हो जाता है, जिसको बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी बोलते हैं, जिसमें बैक्टीरिया को डेवलप किया जाता है और उन बैक्टीरियाज के द्वारा जो है स्लज का फॉर्म होता है और स्लज फॉर्म होने के बाद में जो बीओडी है उसको भी कम किया जाता है ताकि जो है आपका आ, उस वाटर को दोबारा कहीं भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो इसको ट्रीट करने के बाद में रिलीज़ किया जाता है नेचुरल वाटर बॉडीज़ में, रिवर्स में, स्ट्रीम्स में, इस तरह से। चौदह नंबर जो क्वेश्चन है, जैव नियंत्रण कारकों के बारे में उदाहरण के साथ बताना है। तो ये आपका जो क्वेश्चन है <clears throat> इसमें आपको पादप रोगों तथा पीड़क पीड़कों के नियंत्रण के लिए जैव वैज्ञानिक विधि का प्रयोग ही जैव नियंत्रण है, ये ठीक है। तो पहले तो हम जैव नियंत्रण के बारे में बता दिया। अब हम जो है पैराग्राफ लिख करके जो है इसको पूरे पेस्ट कंट्रोल को जो है समझाएंगे कि कैसे होता है और कौन-कौन सी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। तो यहाँ पे मैंने समझा रखा है, आप इसको आराम से एक बार पढ़ना, पढ़ने के बाद में जब आपको समझ में आ जाए तब आगे बढ़ना, ठीक है। वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए। उसके बाद में इसी का इंग्लिश जो स्टूडेंट्स हैं जो इंग्लिश में चाहते हैं, देखिए अब नियंत्रण इसको उदाहरण के साथ समझाना था, उदाहरण भी देना था, तो उदाहरण जो है नीचे हमने यहाँ पे दे रखा है, ये उदाहरण है इसके तीन। अब ये हिंदी मीडियम के लिए सॉल्यूशन था, इसके नीचे जो है ये वाला, ये इंग्लिश मीडियम का सॉल्यूशन है, ठीक है, ये वाला इंग्लिश मीडियम का सॉल्यूशन है। अब ग्रुप सी की बात करते हैं तो ग्रुप सी जो है इसमें आपका आता है लॉन्ग आंसर टाइप, तो पाँच नंबर का एक क्वेश्चन होगा, कोई भी तीन करने होंगे, तो एक्सप्लेन करना है डिटेल अबाउट पीसीआर, पीसीआर के बारे में बताना है, तो पीसीआर में डायग्राम जरूर बनाएंगे, तो पीसीआर के बारे में तो आपको पता ही है और आपने पढ़ा भी अच्छे तरीके से, तो इसको जरूर पढ़ लेना, ढंग से पढ़ लेना, क्योंकि ये कोरोना वायरस जो है इससे भी रिलेटेड है ये पीसीआर, ठीक है ना। इसी का टेस्ट भी हमारा जो पीसीआर टेस्ट होता है कोरोना वाले को, ठीक है ना, तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसका डायग्राम जो है इस तरह का आपके बुक में भी है, अगर आप चाहें तो बुक से देख सकते हैं और यहाँ से भी आप जो है देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा एक डायग्राम हो जाएगा और इस डायग्राम में क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं उसको ज़रूर लिखोगे आप नीचे। उसके बाद में इसी का इंग्लिश वर्जन जो है, जो स्टूडेंट इंग्लिश से हैं वो इंग्लिश से यहाँ से नोट करेंगे और जो है इसका डायग्राम जो है आपको इस तरह का बनाना होगा। उसके बाद आते हैं आपका नेक्स्ट जो पार्ट है उस क्वेश्चन की तरफ। तो ये डायग्राम आपकी बुक में है, आप आराम से देख के बना सकते हैं। डायग्राम को बहुत अच्छे तरीके से रट लेना, ठीक है ना। अगला जो पार्ट है मैं आपको बता देता हूँ, आपके मॉडल पेपर्स में से 80 टू 90 परसेंट क्वेश्चंस आएंगे सारे सेट्स में से, जो कि आपके फर्स्ट टर्म के जारी किए गए थे और सेकंड टर्म के, दोनों को मिलाकर के 80 टू 90 परसेंट क्वेश्चन जो हैं कवर किए जाएंगे और बाकी जो जनरल क्वेश्चन हैं दो चार थोड़े से वैसे दिए जाएंगे ताकि आप लोग आसानी से जो है एग्जाम को पास कर सकें। लेकिन एग्जाम जो है जिस हिसाब से आपके मॉडल पेपर जारी किए गए हैं तो आपके लिए हार्ड होने वाला है।
सोलह क्वेश्चन है, how insulin can be produce by recombinant DNA technology. तो डीएनए टेक्नोलॉजी का जो है फिगर ये बना देंगे और इसके बारे में जो है लाइनें हम पूरी की पूरी लिख देंगे। ये पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला से जो है बनाई जाती है। चित्र में यहाँ पे दिखाना है तो चित्र हमें दिखाना होगा क्योंकि इसकी ज़्यादा बड़ी लैंग्वेज नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है इसमें, थोड़ा सा ही लिखना है। और यहाँ पर जो है इस आप इस डायग्राम को ज़रूर बताएंगे और बताने के बाद में ये आपका हिंदी मीडियम का सोल्यूशन दो पैराग्राफ में ख़त्म हो गया। इस पैराग्राफ को लिखना है और ऊपर वाले पैराग्राफ को लिखना है। <coughs> यहाँ पर जो है इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट यहाँ से इस पैराग्राफ को लिखेंगे और डायग्राम वही सेम, बस इंग्लिश मीडियम के लिए डायग्राम चेंज हो जाएगा, डायग्राम वही रहेगा, बस नाम इंग्लिश में हो जाएंगे और यहाँ पे लिख दोगे। उसका दूसरा पैराग्राफ जो है नीचे की तरफ मैंने दिया है, तो यहाँ से आप उस पैराग्राफ को नोट डाउन करोगे, ठीक है। पहले आप आराम से पहले एक बार पढ़ा करो, उसके बाद आगे बढ़ा करो। पढ़ते तो हो नहीं, आगे बढ़ जाते हो, यहीं पर आपका नुकसान होता है। पढ़ लोगे ना एक बार स्क्रीन पे तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। अगला जो क्वेश्चन है इसमें explain in brief with suitable diagram about phosphorus cycle in ecosystem में आपको फास्फोरस साइकिल के बारे में बताएं, तो इसमें भी डायग्राम है। फास्फोरस साइकिल भी छोटा सा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, इतना सा साइकिल है। और इसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें कुछ नहीं लिखना है, इसी को थोड़ा सा जितना लिखा है उतना लिखना है और ये डायग्राम जरूर शो करना है, ठीक है, तभी जाके आपका नंबर मिलेंगे। डायग्राम के नंबर बहुत होते हैं। और यहाँ पे फास्फोरस साइकिल जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये आपको आंसर लिखना है और इसका डायग्राम जो है यहाँ पर मैंने दे दिया है, तो इस डायग्राम को आप यहाँ से नोट करेंगे। अगला जो पार्ट है आपका उसकी बात करें तो यहाँ पर जो अठारह number explain about different way by which organism can cope with the environmental changes. तो यहाँ पे हमारे चार होते हैं, एक तो नियमन करना जिनके द्वारा जो हमारे जीव है बदलाव का सामना करते हैं, एक तो नियमन करते हैं, तो दूसरा जो है हमारा संरूपण कर रखना होता है और एक प्रवास करना होता है, ठीक है। प्रवास करना यहाँ पे डॉट लगा देना, ठीक है, यहाँ पे डॉट लगा देना ज़रूर ताकि इसमें डिफरेंस हो सके। ये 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 हेडलाइन है, इतना जो है ना हेडलाइन है। फिर इसके बाद में शुरू होता है जीव दबावपूर्ण आवास से, ठीक है। तो ये हेडलाइन है आपके जिस तरह से यहाँ पे निलंबन करना भी ये आपकी हेडलाइन है, ठीक है। इसके बाद में फिर आपका जो पैराग्राफ शुरू होता है। तो ये चार पार्ट में जो है हम समझा सकते हैं। यहाँ पर different ways by which organisms can cope with the environment changes. तो पहला वे है आपका रेगुलेट, दूसरा है कंफर्म और तीसरा जो है आपका वो है माइग्रेट और चौथा जो है आपका वो हो जाएगा सस्पेंड, ठीक है ना। तो इस तरह से ये चार जो है आपके इसमें लिखने हैं। तो इन सभी को नोट करेंगे आप पॉइंट टू पॉइंट। मैंने आपको सारे दिखा दिया। ये एक पहला पैराग्राफ है, ये दूसरा वाला है, ये तीसरा नीचे है और यहाँ पर चौथा जो है ये रहा। इसके बाद हमारा उन्नीस नंबर जो लास्ट अंतिम क्वेश्चन है इसमें ozone depletion how did does it occurs, ये कैसे होता है ये आपको बताना है। ये सबसे बड़ी बीमारी इसने दी इस क्वेश्चन में घुमाने के लिए कि ये है कैसे होता है, ये सबसे बड़ी समस्या दे दी है कैसे होता है। तो इसके लिए हमें रिएक्शंस दिखानी पड़ेंगी। तो ओजोन परत की मोटाई में कमी आने के कारण ओजोन स्थिर पतला हो जाता है और इसी क्रिया को जो है ओजोन अवक्षय कहते हैं या डिप्लेशन कहते हैं। ओजोन अवक्षय के कारण जो है आपको सभी को पता है सी एफ सी कार्बन है, फ्रीऑन गैस जो है अक्रिय होता है ये यौगिक में और विषहीन होता है, कार्बनिक अणु है ये, जो कि ज़्यादा डेंजरस होता है ओजोन लेयर के लिए। और जो चीज़ें हमारी एयर कंडीशनर्स में निकलती हैं, प्लास्टिक फॉर्म में आती हैं, कंप्यूटर में, सभी में उपयोग किया जाता है ये सी एफ सी वगैरह, ठीक है। तो इस चीज़ों को बता देंगे। अब सी एफ सी जो है वायुमंडल में उत्सर्जित होने के बाद में ये मुक्त होती है ना, तो इस टाइप की रिएक्शन देती है और इस रिएक्शन को जो क्लोरीन फिर मूलक के साथ में समतापी मंडल में ओजोन से अभिक्रिया करके क्लोरीन मोनोऑक्साइड का मूलक और आणविक ऑक्साइड बनाता है ऊपर जाने के बाद में। तो इस तरह का एक रिएक्शन फिर होती है और फिर क्लोरीन मोनोऑक्साइड जो है मूलक और परमाणु ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके क्लोरो मूलक फिर से उत्पन्न करता है, तो आपका इस तरह की एक अभिक्रिया होती है, ठीक है ना। तो इस तरह की आपकी तीन अभिक्रियाएं इनको जो शो करोगे, पहला तो आपकी ये अभिक्रिया होगी और ये अभिक्रिया के बाद में आपका जो है ये ओजोन से रिएक्ट करके क्लोरीन जो है आपको ये देगा और यहाँ पर जो है मोनो क्लोरीन मोनोऑक्साइड जो है ये आपका ये आपका फिर से ऑक्सीजन के साथ करेगी और फिर इसके बाद में क्लोरीन और ऑक्सीजन जो है रिलीज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस तरह का अभिक्रिया आपको दिखाना होगा, इसकी वजह से जो है आपका कैसे होता है ये हमने स्टेप से समझा दिया, बस और कुछ नहीं है। प्रभाव जो है इतना बता देना, ये प्रभाव है हमारे, ठीक है। प्रभाव में आपको पता ही है, त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद, सनबर्न, डार्कनेस, ये वो, बस ये चीज़ें आपको बतानी है। तो ये हो गया इंग्लिश हिंदी मीडियम के लिए। और इंग्लिश मीडियम जो है स्टूडेंट यहाँ से due to decrease in the thickness of ozone layer, the ozone keeps on thick thinning, this process is called ozone depletion, ठीक है। इसके कॉज क्या है वही मैंने ऊपर बताया आपको। फिर आपको जो है रिएक्शंस बता देनी है और ये रिएक्शन फिर से कैसे करेगा, फिर ये एक रिएक्शन और हो जाएगी और फिर ये रिएक्शन होने के बाद में फिर एक से रिएक्शन और होती है तो जाके आपका डिप्लेशन जो है हो जाता है। यही जो है राजा रीज़न है, chlorine radicals are the constantly regenerated and depletion and deplete the ozone, और ये बार बार जो है जनरेट होते हैं और यही जो है इसका कारण है। ऊपर भी मैंने यही चीज़ लिखी है एक लाइन में, क्लोरीन मूलक लगातार पुनर्योजित होते रहते हैं और एवं ओजोन को जो है विखंडित कर देते हैं, ठीक है ना। तो यही है इसका मेन कारण, कैसे होता है ये हमने बताया। और इसके बाद में जो है इफेक्ट्स हैं वो इफेक्ट आप यहाँ से लिख दोगे। तो इस तरह से आपका पूरा सॉल्यूशन जो है मैंने आपको बायोलॉजी का इंग्लिश प्लस हिंदी मीडियम के लिए बताया। अपने दोस्तों के साथ बिल्कुल शेयर करें और मैक्सिमम कमेंट करें कि आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट कौन सा बनाया जाए। लाइक वीडियो को ज़रूर करें ताकि हम लोग फटाफट आपके लिए फिर सॉल्यूशन बना दें। जैसे ही आपके रिस्पॉन्स डाउन होती है तो फिर हमारे पास आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस सभी के कमेंट आते हैं, टेंथ के भी आते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप लोग कितना सपोर्ट करते हो ताकि आपके सॉल्यूशंस जल्द से जल्द मिल सके। समझ में आ रही है? आपको जल्द से जल्द चाहिए तो आपको कमेंट मैक्सिमम करने हैं, मैक्सिमम शेयर करोगे तो मैक्सिमम कमेंट आएंगे। अपने दोस्तों के साथ, स्कूल फ्रेंड के साथ में सभी को शेयर करिए और सभी के सॉल्यूशंस बनेंगे। ऐसा नहीं है कि आर्ट्स को छोड़ दूंगा या साइंस को छोड़ दूंगा, किसी सब्जेक्ट को नहीं छोड़ेंगे, हम सारा बनाएंगे, ठीक है। तो आप लोग इसको ज़रूर शेयर करें। Thank you very much, have a good day.